Ranbir Kapoor की Animal लगातार सुर्खियों में है। फिल्म को रिलीज हुए अभी केवल एक ही हफ्ता हुआ है और ये 300 करोड़ से ऊपर की कमाई कर भी चुकी है। भले इस फिल्म को लेकर लोगों के विचार बटे हुए हैं, पर लॉर्ड बॉबी यानी bobby deol के किरदार को सब पसंद कर रहे हैं। फिल्म की सक्सेस के बाद बॉबी लगातार interviews भी दे रहे हैं। यहाँ वो अपने करियर और जिंदगी से जुड़ी कुछ सुनी, कुछ अनसुनी और कम सुनी हुई बातें शेयर कर रहे हैं। उन्होंने हाल ही में बताया कैसे उन्हें अपने परिवार से Aashram में काम करने की बात छिपानी पड़ी। bobby deol ने बताया कि रेस 3 और हाउसफुल 4 जैसी फिल्में उनका कमबैक जरूर थी, पर वो अपने OTT debut के बाद ही लोगों की नजर में आए। बॉलीवुड हंगामा के साथ बातचीत में उन्होंने बताया कि मैंने रेस 3, हाउसफुल 4 जैसी फिल्में की, लेकिन एक एक्टर के रूप में मुझे संतुष्टि नहीं मिली। हाँ, पर लोगों ने मुझ पर ध्यान दिया। युवा पीढ़ी को पता लगा कि bobby deol कौन है। मेरा आगे का सफर क्लास ऑफ 83 नाम की OTT film से शुरू हुआ। वहीं से लोगों ने मुझ पर एक एक्टर के रूप में विश्वास करना शुरू किया। फिर Aashram आ गया। प्रकाश झा की पॉपुलर सीरीज Aashram में बॉबी ने बाबा निराला नाम का किरदार निभाया था। ये उनके एक्टिंग करियर के लिए एक टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। Aashram के बारे में वो आगे कहते हैं, जब मैंने शो किया तब मैं डरा हुआ था। मुझे डर इस बात का नहीं था कि मैं ये किरदार कर नहीं पाऊंगा, बल्कि इसका था कि लोग इसे गलत तरीके से ना लें। ये ऐसी लड़ाई है जिससे हर एक्टर गुजरता है। कोई भी एक्टर किसी गलत चीज़ को बढ़ावा नहीं देना चाहता। जब मैं किरदार निभा रहा था तो मैंने पापा, भाई यानी कि Sunny Deol या माँ को नहीं बताया। मुझे लगा कि वे मुझे ये किरदार करने से रोकेंगे। बॉबी ने आगे बताया कि उनकी पत्नी तान्या ने उन्हें Aashram वाला कैरेक्टर करने के लिए सपोर्ट किया। उनका OTT debut bumper कामयाब हुआ। बॉबी के मुताबिक Sunny का कहना है कि Aashram OTT पर उनकी Gadar थी। बाकी Animal को लेकर बॉबी लगातार मीडिया पोर्टल से बात कर रहे हैं। इसी सिलसिले में उन्होंने पिंकविला से भी बात की। इंटरव्यू में बॉबी से उनके भाई Sunny Deol और उनके करियर के उतार चढ़ाव की तुलना की गई। इस पर बॉबी ने Sunny को बेस्ट बताया। साथ ही उन्होंने कहा, मुझसे भी बड़े स्टार थे और उन्होंने उस स्टारडम को खो दिया था। मैं एक स्टार था, लेकिन इससे पहले कि मैं कुछ बड़ा कर पाता मेरा करियर खराब हो गया। हाँ, उनके लिए काफी मुश्किल था, पर उन्होंने कभी आत्मविश्वास नहीं खोया और ना ही हार मानी। Animal के अन्य sequel Animal Park को भी टीज किया गया, उसे लेकर भी बाजार गर्म है। जब बॉबी से sequel के बारे में पूछा गया तो उनका कहना था, मुझे कहानी मालूम नहीं थी, मुझे तो पता भी नहीं था कि Animal Park भी है, कुछ मालूम नहीं था मुझे। बॉबी ने कहा कि उन्हें फिल्म देखने के दौरान ही sequel के बारे में पता चला। आगे कहा, बातें तो होती रहती थी कि फिल्म हिट होगी तो sequel बनाएंगे, पर मुझे क्या मालूम था कि Sandeep Reddy Vanga ने पहले ही शूट करके रखा हुआ है Animal Park. साल 2023 पूरे देओल परिवार के लिए काफी धमाकेदार रहा। 28 जुलाई को धर्मेंद्र की रॉकी और रानी की प्रेम कहानी रिलीज हुई। उसके दो हफ्ते बाद Sunny Deol की Gadar 2 रिलीज को तैयार थी। साल का अंत bobby deol के Animal से हो रहा है। तीनों ने बॉक्स ऑफिस पर तगड़ी कमाई की। आपको बता दें, Animal के बाद बॉबी एक बड़ी तेलुगु फिल्म में भी विलन बनने वाले हैं। हालिया मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बॉबी नंदामुरी बालकृष्णा की अगली फिल्म NBK 109 में नजर आएंगे। आपके लिए तमाम जानकारी लेकर आई हैं हमारे साथ इंटर्नशिप कर रही खुशी वत्स। मेरा नाम दिव्यांशी सुमराव है। देखते रहिए Lallantop Cinema. शुक्रिया।